Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं लेके आई बहुत ही useful tips and trick जो आपके ना बहुत ही काम आएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहली टिप है चार्जर को लेके। चार्जर रखने का आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगी। आपको क्या करना है, चार्जर का जो वायर है ना, इसे नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से फोल्ड कर लेना है। और एक बात का खास ख्याल रखना है कि जहाँ से वायर अटैच हो रहा है ना, वहाँ पे ज़्यादा दबाव नहीं पड़ना चाहिए। तो देखिए, चार्जर के वायर को इस तरीके से राउंड घुमाना है। जिस तरह से मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ उसी तरह से आपको इसे घुमा लेना है। और चार्जर का जो पॉइंट है ना, इसे अंदर की तरफ डालकर वायर को खींच लेना है। तो इस तरीके से ना वायर को खींच लेना है। तो ये बहुत ही अच्छे से हैंगर की तरह रेडी हो जाएगा। इसे आपको जहाँ भी हैंग करना वहाँ पर आप हैंग कर सकते हैं। आपके पास जितने भी चार्जर है उसे आप इस तरीके से रख सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, आप भी जरूर ट्राई करें। ट्रिक पसंद आई हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो बढ़ते हैं अगली टिप की ओर। अगली टिप है इस तरह के पेपर बैग को लेके। हम मार्केट से कुछ सामान लाते हैं तो इस तरह के पेपर बैग में आते हैं, तो हम क्या करते हैं ना, इस पेपर बैग को बेकार समझ के फेंक देते हैं। लेकिन आप इसे फेंके ना, आप इसका बहुत ही बढ़िया इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको क्या करना है, पेपर बैग को पहले इस तरह से खोल लेना है। अच्छे से खोलने के बाद फिर से अंदर साइड फोल्ड कर ले। जिस तरह से मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ उसी तरह से आप इसे फोल्ड कर लें। तो इस तरह अच्छे से फोल्ड करने के बाद ये बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनाइजर बनकर तैयार हो गया है। आप इसके अंदर अपने कपड़ों को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, या फिर जो बड़ी-बड़ी पॉलीथीन आती है उससे अच्छे से फोल्ड करके इसके अंदर डालकर रख सकते हैं। जो भी सामान आपको इसके अंदर रखना हो आप रख सकते हैं। तो मैं इसके अंदर बच्चों के कपड़े रख रही हूँ, तो आप इस तरह से जीन्स है, टी शर्ट है डालकर रख सकते हैं। इस तरह से कपड़ों को इसके अंदर रख के फिर आप इसे अलमीरा में रख सकते हैं। तो इससे ना कपड़े ऑर्गेनाइज रहेंगे और जो भी कपड़ा आपको चाहिए रहेगा आसानी से मिल जाएगा। हम क्या करते हैं ना, कपड़ों को ऑर्गेनाइज करके रखने के लिए मार्केट से ऑर्गेनाइज़र खरीदते हैं, लेकिन आप इस तरह से घर पे बेकार पड़े पेपर बैग का बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनाइज़र बनाकर तैयार कर सकते हैं और दिखने में भी ये सुंदर दिखता है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से ना आप पेपर बैग का बहुत ही बढ़िया यूज़ कर सकते हैं। I hope ये आइडिया आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगली टिप है इस तरह के पाउच वाले मसालों को लेके। तो इस तरह के पाउच वाले मसाले हम लेके आते हैं तो सारा मसाला तो एक साथ में यूज़ नहीं करते हैं, जितना चाहिए उतना निकाल लेते हैं, बाकी को हम ऐसे ही रखते हैं। तो इसे हम ऐसे ही खुला रखते हैं तो आपने देखा रहेगा बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि हवा लगने की वजह से अंदर गुठलियाँ बन जाती हैं। तो इससे रखने का आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया टिप बताऊंगी जिससे ना मसाले जल्दी ख़राब नहीं होंगे। आपको क्या करना है, मसाले का जो बॉक्स है ना, इसे इस तरह अंदर साइड फोल्ड करना है। तो इस तरह ना दोनों साइड अंदर साइड से फोल्ड कर लें और इस तरह से फोल्ड करने के बाद फिर जो ऊपर वाला हिस्सा है उसे भी ना इस तरह से फोल्ड करना है। तो ऊपर वाले हिस्से को इस तरह से फोल्ड करके ऊपर स्टेपलर लगा ले। तो मैंने यहाँ पे स्टेपलर ले लिया है, आप चाहे तो इसे सेलो टेप से भी पैक कर सकते हैं। तो इस तरह से ना स्टेपलर लगा के इसे अच्छे से पैक कर लेंगे। इस तरह अच्छे से पैक करके आप मसालों को रखेंगे ना तो मसाले जल्दी ख़राब नहीं होंगे और ज़्यादा दिन के लिए आपको चलाना है तो इसे आप फ्रिज में रखें। I hope ये टिप आपके काम आएगी। टिप पसंद आई हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो बढ़ते हैं अगली टिप की ओर।
अगले टिप में मसाले के पाउच को लेकर है तो इस तरह के मसाले के पाउच लेकर आते हैं तो इस तरह काट के जितना चाहिए उतना यूज़ कर लेते हैं, बाकी को हम अच्छे से फिर पैक करके रखते हैं। तो इसे पैक करके रखने का कई तरीके हैं, जैसे कि हम चाकू को गर्म करके फिर इसे अच्छे से पैक करके रखते हैं या फिर रबर बैंड लगा कर रखते हैं इसके ऊपर। तो इसे पैक करके रखने का आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगी। आपको क्या करना है, पहले पैकेट को ना ऊपर से इस तरह से फोल्ड करना है। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ले, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो इस तरह से पाउच को फोल्ड करने के बाद हमने पाउच काटा था, इसका जो कॉर्नर निकला है ना, इसे इस तरह से कट कर लेंगे और कट करके इसे पाउच पर इस तरह से लगा लेना है। तो इस तरह से आप इसे पाउच पर लगा लेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से पाउच जो है पैक हो जाएगा, बिल्कुल भी ये खुलेगा नहीं। तो इस तरह से आप पाउच को पैक करके रख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया टिप है, आप भी ज़रूर ट्राई करें और टिप पसंद आई हो तो लाइक करें। बढ़ते हैं अगली टिप की और। घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके हाथ में पेन या फिर स्केच पेन आ जाता है तो वो क्या करते हैं ना, फर्नीचर पे या फिर दीवारों पे ना इस तरह से कहीं भी लाइन खींच लेते हैं। फिर हम इसे कपड़े से साफ़ करते हैं ना तो अच्छे से ये साफ़ नहीं होता है। तो इसे साफ़ करने का आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगी। आपको क्या करना है, ले लेना है नेल पेंट रिमूवर। मैंने यहाँ पे नेल पेंट रिमूवर ले लिया है और इससे ना आप इसे इस तरह से साफ़ कर ले। इस तरह आप नेल पेंट रिमूवर से इसे साफ़ करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से ये क्लीन हो जाता है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से क्लीन हो गया है। या फिर आप इसे परफ्यूम से भी ना बहुत ही अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरह से थोड़ा सा परफ्यूम छिड़क लेना है और टिश्यू पेपर से इसे पोंछ लेना है। इस तरह से आप इसे क्लीन करेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये क्लीन हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये क्लीन हो गया है। तो इसे हम ऐसे ही कपड़े से साफ़ करते हैं ना तो अच्छे से साफ़ नहीं होता, लेकिन इस तरह आप नेल पेंट रिमूवर की मदद से या फिर परफ्यूम की मदद से इसे बहुत ही अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। तो फर्नीचर पे पेन या फिर स्केच पेन के निशान बने हुए हैं तो आप इस तरह से ना बहुत ही अच्छे से क्लीन कर सकते हैं, बिल्कुल भी इसका निशान नहीं दिखेगा। तो I hope ये ट्रिक आपके बहुत ही काम आएगी। ट्रिक पसंद आई हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बढ़ते हैं अगली टिप की ओर। अगली टिप है किचन सिंक को लेके। तो किचन सिंक में हम बर्तन धोते हैं, बर्तन धोते समय आपने देखा रहेगा जो छोटे छोटे से कचरे रहते हैं या फिर खाने पीने की छोटी छोटी चीज़ें रहती है ना, तो वो किचन सिंक की जाली से ना पाइपलाइन में चले जाते हैं। इससे क्या होता है ना, फिर धीरे धीरे करके किचन सिंक की जो पाइपलाइन है वो ब्लॉक हो जाती है।
तो इसके लिए आपको क्या करना है, ले लेना है पॉलीथीन। तो मैंने यहाँ पे पापड़ के पैकेट वाली पाॉलिथीन ले ली है। तो आप इस तरह की पाॉलिथीन ले लें या फिर जो दूध के पैकेट आते हैं और तेल के जो पैकेट आते हैं ना उसकी पाॉलिथीन आप ले सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ी थिक रहती है। और इसे इस तरह से काट के सिंक की जो जाली है ना उसके साइज़ का हमें काट लेना है। तो इसे हम सिंक की जाली के साइज़ का काट लेंगे।
इस तरह से काटने के बाद फिर बीच में ना छेद कर लेंगे। तो इस तरह से ना बीच में छोटे छोटे छेद कर लेना है। इस तरह से छेद करने के बाद ये ना छोटा सा टूल बनकर तैयार हो गया। तो इसका हम कैसे इस्तेमाल करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो आपको क्या करना है, किचन सिंक की जो जाली है ना उसके ऊपर इस तरह से रख लेना है। इस तरह से रखने के बाद जब भी आप बर्तन धोएंगे ना तो जो छोटा छोटा कचरा रहता है ना वो किचन सिंक की पाइपलाइन में नहीं जाएगा, इस तरह से इसके ऊपर ही रह जाएगा। और फिर आप इसे निकाल कर डस्टबिन में फेंक लें और डस्टबिन में फेंकने के बाद इस टूल को धोकर फिर से आप इसके ऊपर लगा लें।
इस तरह से एक छोटा सा टूल बनाकर किचन सिंक की जाली पर रखें। इससे क्या होगा ना, बर्तन वगैरह धोते समय जो छोटा छोटा कचरा रहता है ना, वो किचन सिंक की पाइपलाइन में नहीं जाएगा और किचन सिंक की पाइपलाइन ब्लॉक नहीं होगी। आई होप ट्रिक आपके बहुत ही काम आएगी। ट्रिक पसंद आई हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें।